लीजिए सुनिए सूर्यकान्त त्रिपाठी निराला के लिखे उपन्यास, कुल्ली भाट का भाग पांच, मेरी यानी समीर गोस्वामी की आवाज में। प्रातःकाल जब आंख खुली, काफी देर हो गई थी। सासू जी प्रातः कृत्य के लिए पूछने आई। निवृत्त होकर जलपान कर एक किताब लेकर बैठा कि सासू जी ने कहा, सुबह सूरज की किरण फूटने के साथ कुल्ली आए थे। हमने कहा, अभी सो रहे हैं। उन्होंने फिर आने के लिए कहा है। लेकिन भैया, कुल्ली से मिलना जुलना अच्छा नहीं। मैंने कहा, जब वो खुद मिलने के लिए आवेंगे तब मिलना ही होगा। लेकिन वो आदमी अच्छे नहीं, सासू जी ने गंभीर भाव से कहा। तो भी आदमी है इसलिए। हमारा ये मतलब नहीं कि वो सींग वाले हैं। आदमियों में ही आदमी की पहचान होती है। जब आपको ये पहचान थी तब आपने उनसे कह दिया होता कि मुलाकात न हो सकेगी। पर गांव के आदमी से एकाएक ऐसा नहीं कहा जाता। फिर तुम नातेदार हो, तुमसे गांव भर के आदमी मिल सकते हैं स्नेह व्यवहार मानकर। हमारा रोकना अच्छा नहीं। तो क्या आपका कहना है जब कोई स्नेह व्यवहार मानकर आवे तो मैं ही उसे रोक दिया करूं? सासू जी अप्रतिभ होकर बोली, नहीं, हमारा ये मतलब नहीं। उसके साथ रहने पर तुम्हारी बदनामी हो सकती है। पर मैंने कहा, मेरे साथ रहने पर उसकी नेकनामी भी हो सकती है। सासू जी मुझे देखती हुई शायद मुझमें स्पष्ट नेकनामी के चिन्ह देखने लगीं। इसी समय कुल्ली आए और अवरुद्ध कंठ से आवाज दी, जगे। सासू जी की त्योरियों में बल पड़ गए। श्रीमती जी एक दफा इस तरफ से उस तरफ निकल गईं। मैं शुरू से विरोध के सीधे रास्ते पर चलता रहा हूं। कुल्ली इतना खतरनाक आदमी क्यों है, जानने की उत्सुकता लिए हुए बाहर निकला। मधुर मुस्कुराहट से आत्मीयता जतलाते हुए कुल्ली ने सिर झुकाकर नमस्कार किया। उसे अत्यंत सभ्य मनुष्य के रूप में देखकर मैंने भी प्रति नमस्कार किया। दिन के समय बाहर की बैठक में मेरे रहने का प्रबंध था। पलंग बिछाया जा चुका था। मैं बैठक की तरफ चला। पलंग के पास एक खाली चारपाई पड़ी थी। कुल्ली अपनी तरफ से उस पर बैठ गए। बराबरी की होड़ नहीं की। ये मुझे बहुत अच्छा लगा। पलंग पर बैठकर मैंने अपनी सासू जी को उनके घनिष्ठ संबंध से याद कर लिया। इसी समय पान आए। कुल्ली ने तश्तरी लेकर आदर की दृष्टि से देखते हुए मेरी तरफ बढ़ाई। मैंने गौरवपूर्ण गंभीरता से दो बीड़े लिए। आशीर्वाद के स्वर से कुल्ली को भी खाने के लिए कहा। मुस्कुराते हुए कुल्ली ने दो बीड़े ले लिए और तश्तरी चारपाई पर रख दी। फिर बड़ी सभ्य भाषा में बातचीत छेड़ी। बात उसी शहर के इतिहास पर थी। मैं देखता था कुल्ली मुझे, खास तौर से मेरी आंखों को इस तरह देखते हैं जैसे उनके बहुत बड़े कोई प्रियजन हैं। ये दृष्टि इससे पहले मैंने नहीं देखी थी।
मुझे कौतूहल तो था, पर भीतर से अच्छा लगता था। कुल्ली ने कहा, ये दलमऊ दल बाबा का था, उसका किला अब भी है। मुझे उत्सुकता हुई। मैंने पूछा, क्या किला अब भी है? हाँ, गंभीर स्वर से कुल्ली ने उत्तर दिया, लेकिन अब टूटकर ढह गया है। यहाँ के पुराने अपढ़ लोग तो कहते हैं, किला दल बाबा के शाप से उलट गया है। जौनपुर के शाह से लड़ाई हुई थी। बरेली के बल और दलमऊ के दल मिलकर शाह से लड़े थे। यहाँ से कुछ दूर पर वो जगह है, जहाँ अब भी मेला लगता है। यहाँ की जगह और किले पर फिर मुसलमानों का अधिकार हुआ। शाह की कब्र यहाँ है, एक बार है दरी भी है, मकनपुर में। बहुत पहले ये जगह कन्नौज के अधीन थी। जयचंद का झोंपड़ा यहाँ है, चौरासी के उस तरफ़। ये इतनी ऐतिहासिक जगह है सुनकर मैं पुलकित हो गया। ऐसी जगह ससुराल देने के कारण परमपिता को धन्यवाद दिया। मन में इतनी महत्ता आ गई जैसे मेरी श्रीमती जी दल की ही दुहिता रही हों। मैं विच्छुरित आनंद की दृष्टि से कुल्ली को देखने लगा। कुल्ली ने कहा, यहाँ घाट भी कई देखने लायक हैं। राजा टिकैत राय का घाट तो बड़ा ही सुंदर है। मेरी ससुराल के संबंध में एक साथ इतने नाम आएँगे, मेरा स्वप्न में भी जाना न था। मैं एक विशिष्ट व्यक्ति की तरह गंभीर होकर बैठा। मुस्किराकर कुल्ली ने कहा, यहाँ और भी घाट हैं, मठ और मंदिर। बहुत पुरानी जगह है, उजड़ी बस्ती, देखने लायक है। मैं देखूँगा। मनीमन ससुराल वालों को इतर विशेष कहते हुए मैंने कहा। कुल्ली ने कहा, जब चलिए आपको ले चलो, इस वक्त तो धूप हो गई है, शाम को चलें तो चलकर किला देखाइए। मैंने सम्मति दी। कुल्ली ने कहा, मैं चार बजे आऊँगा। यहाँ आदमी भी बहुत बड़े बड़े हो गए हैं, जैसे मेरे वंश के। कुल्ली ने कुछ कवियों के नाम गिनाए। मैंने उन्हें भी बड़ी इज़्ज़त से मन में जगह दी। कुछ देर बाद कुल्ली उसी तरह आँखें देखते हुए नम्रतापूर्वक नमस्कार कर विदा हुए। मैं बैठा सोचता रहा, दुनिया कैसी दुरंगी है, इस आदमी के लिए उसकी कितनी मंद धारणा है। बैठका निराला देखकर सासू जी भीतर आईं। पहले कई बार शंकित दृष्टि से झाँक झाँक कर चली गई थीं। आते ही हृष्ट चित्त से पूछा, कुल्ली चले गए? गंभीर होकर मैंने कहा, हाँ, आज की बातचीत से तो मुझे वो बड़े अच्छे आदमी मालूम दिए। एक क्षण के लिए सासू जी फिर शंकित हो गईं। फिर मुझसे कहा, तुमने रामायण तो पढ़ी होगी? यद्यपि मैं लड़की नहीं कि पतिदेव की आँखों में पढ़ी लिखी उतर जाने की गरज से रामायण भर पढ़ी है, फिर भी रामायण की बातें मुझे मालूम है और आपके सामने परीक्षा ही देनी है तो कहता हूँ, कुल्ली रावण या कुंभकर्ण नहीं है, ये मैं समझ गया हूँ।
सासू जी मुस्किराई, बोली, परीक्षा में पास होने की शेखी लिए हुए भी तुम मेरी राय में रामायण में फेल हुए। मैंने रामायण का ज़िक्र इसलिए नहीं किया था कि तुम कुल्ली को रावण या कुंभकर्ण बनाओ। मेरी बात के सिलसिले में कुंभकर्ण तो बिल्कुल ही नहीं आता। रावण के योगी बनकर भीख मांगने के प्रसंग पर कुछ आता है। पर दरअसल ये दोनों मिसालें गलत आईं। मतलब कालनेमी से था। मैंने उसी वक्त कहा, हाँ, कालनेमी जिमी रावण राहु लिखा है। सासू जी मधुर मुस्कुराई, कहा, तुमने रामायण पढ़ी है, ये सही है, लेकिन यहाँ हनुमान वाला प्रसंग है कि मैं पकड़कर पैर पटक देता। मैंने बात छीन ली जैसे गर्व से सासू जी को देखा। सासू जी हंसती, बोली, इसमें शक नहीं कि तुमने बड़ा ही सुंदर अर्थ लगाया है, पर मुझे कह लेने दो। कालनेमी की मिसाल इसलिए है कि महावीर जी कितने साधु सज्जन थे, वो भी उसकी बातों में आ गए थे। पहले नहीं समझ सके कि उसमें छल है। हम्म मैंने कहा, ये तो नहीं समझ सके, पर आपने अपनी पुत्री को समझा दिया होता कि वो मकरी अप्सरा बनकर मुझे भेद बतला देती। <laughs> पर वो मकरी नहीं, न मकरी की तरह उसने तुम्हें पकड़ा है, और जबकि उस तरह नहीं पकड़ा, तब मरकर अप्सरा बनकर भेद बतलाने की उसे आवश्यकता नहीं हुई। परंतु तुम अगर उसे मारकर ये भेद जानना चाहोगे तो हत्या ही तुम्हारे हाथ लगेगी। सासू जी के ज्ञान पर मुझे आश्चर्य हुआ, खास तौर से इसलिए कि उनकी बात का कोई तात्पर्य मेरी समझ में नहीं आया। कुल्ली वाली चारपाई पर बैठी हुई सासू जी ने स्नेह कंठ से मुझसे पूछा, तुम्हारी और कुल्ली की क्या बातचीत हुई? उच्छ्वसिन होकर मैं कुल्ली की आकर्षक बातचीत कहने लगा। मुस्किराकर सासू जी बोली, कालनेमी वाला प्रसंग पूरा उतर रहा है, वो तुम्हें यहाँ से ले जाना चाहता है। मुझे बहुत बुरा लगा। मैंने पूछा तो क्या है यहाँ किला नहीं है? किला है, सासू जी ने कहा, लेकिन उसका मतलब तुम्हें किला दिखाना नहीं मालूम देता। ये आपको कैसे मालूम हुआ? मैंने रुखाई से पूछा। इस तरह की कुल्ली के हथकंडे हमें मालूम है। बात फिर भी मेरी समझ में न आई। सासू जी गंभीर होकर बोली, जब जाना तब चंद्रिका को साथ ले जाना, अकेले उसके साथ हरगिज जाना नहीं हो सकता। क्यों? मैंने कहा, क्या कुल्ली मुझसे ज़्यादा शहजोर है जो चंद्रिका बल पहुंचाएगा? सासू जी हँसी, कहा, ये तो जानती हूँ, लेकिन फिर भी तुम लड़के हो माँ बाप की बात का कारण नहीं पूछा जाता। कहकर उठी और कहा, चलो नहा लो, भोजन तैयार है। अभी आप सुन रहे थे सूर्यकान्त त्रिपाठी निराला के उपन्यास, कुल्ली भाट का भाग पांच, मेरी यानी समीर गोस्वामी की आवाज़ में।